तो दोस्तों आपका एक बार फिर से R2Stay टीम पर तो बच्चों देखेंगे जो आपकी क्यक्षा R2B के बच्चों के पेपर आने बाले हैं एक अपरेल से लगब के एक अपरेल से ही होंगे तो उनकी प्रेक्टिस के लिए बार्शिक मुल्यांकन परिक्चा 2022 का आज पेपर हम सॉल्व करेंगे तो इस पेपर से आपको पता चलेगा कि आपका पेपर बार्शिक पेपर किस पैटर्न पर बनेगा तो आपका परिक्चा समय रहेगा परिक्चा करने का समय रहेगा साथ और आपके निर्दे सांग किये हैं निर्दे सांग पढ़ लेती हैं पहले पहला है सबी पिष्ण अनिवार हैं हल करना और दूसे नम्मर पर पिष्ण करमांग एक से लेके दो तक बस्तुनिश प्रिष्ण है और तीन तीन में अतिलग उत्तिय प्रिष्ण है और चार में लगू उत्तर ये प्रिष्ण तो पाच में सही प्रिष्णों के अंग प्रिष्ण के समख्च आवांटित है तो दोस्तों आपका इसी पैटर्न पर आपका बारसे प्रिक्चर का पेपर मिलेगा यदि आपने इस पेपर को सॉल्व कर लिया तो आपको वहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होगी इस पेपर को सॉल्व करने में चलिए तो चलिए देखती है पहला प्रिश्न पहला पिशन है आपका विद्या की देवी किसे कहा जाता है तो आपको ये पता ही होगा विद्या की देवी मा सरस्वती को कहा जाता है इसके आपसन है मा पारवती, मा संतोसी, मा गंगा तो इसका आपका आंसर सावाला हो जाएगा मा सरस्वती और second है खंदक, खाईयों, समासिक पद में कौन सा समास है इसके option है आवाला, तत्पुरुष, बीबाला, दिगु शमास या द्वेंद समास या वहुवरिय शमास तो इसका आपका answer हो जाएगा सब आवाला द्वेंद समास है कौन सा समास है द्वेंद समास चली देखती है त्यर्ड, त्यर्ड है आपका, गिर्दर नागर किसे कहती है गिर्दर नागर किसे कहा गया है, राम जी को कहा गया है, गणे जी को कहा गया है या सिब जी को कहा गया है, या किष्ण जी को, तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा किष्ण को गिर्दर नागर किष्ण को कहा गया है चलिए देख लीते हैं अगला अगला है आपका अम्भुज किसका पर्यावाची सब्द है तो अम्भुज है कमल का किसका कमल का पर्यावाची सब्द है चलिए बढ़ते हैं आगे यह आपके दित्तिस्तान है आपका इसी पैटरन पर बार्शी परिक्षा का पेपर बनेगा एधि आपने इसको अच्छी से करके देख लिया तो आपको परिक्षा देते समय कुछ दिक्कत नहीं आएगी अपकी बार पाजी और आडवी बोर्ड एक्जाम होएंगे आडवी के बोर्ड एक्जाम सरकार ने गोसित कर दिया है आपके बोर्ड परिक्षा होंगी तो आपको अच्छी से कल लेना है सिलेवर साब का कम्प्लीट होई चुका होगा तो चलिए देख लेते हैं सेकंड नम्मर प्रें रिक्तिस्तानों की पूर्ति कीजे आपके पांच नम्मर के आएंगे पहला है प्राचिन काल में चंद्र ग्रहंड सूर ग्रहंड के लिए खालिस्तान उत्तर दाई माना जाता है तूसरा है भट सब्द का प्रेवाची सब्द है तरड है तन में सब्द का संदिविच्चित क्या हुआ और फूर्द है आपका खालिस्तान की रक्षा करते हुई अनेक बिश्णूई सिकारियों के हाथों साइध हुए और पांच वह कभी ने दौलत को सवबाब तरह का बताया है लब कभी ने दौलत को सवबाब तरह का बनाया जाता है तो इनको आपको अच्छे से अपनी उस तक में देख लेना है इनके आंसर देख लेना है और मैं जल्दी आपके लिए अगली वीडियो लाऊंगा उसमें हल साइध और और वी आपके बारसिक मुल लेंकर पेपर सॉल्व हम करेंगे चलिए देख लेती हैं आपका अगला थन नम्मर पर आपके आएंगे अति लगूत्य प्रिश्ण तो इनको भी आपको अच्छे से एक बार करके देख लेना है ये बहुत भेरी भेरी इंपोटेंट कॉस्टन है आपके लिए ये आपको लगवग बार्षे प्रिक्चा में देखने के लिए मिल सकती है और इनमें से ही बो देंगे ये बहुत अति महत्मूत प्रिश्ण है चलिए आपको इनको कल लेना है चलिए देखती है प्रतिक प्रिश्ण आपका दो-दो अंका है प्रिष्ण है आपके इसमें प्रिष्ण एक दो दो अंका है चली पढ़ लेते हैं पहला है कभी सुतंतरता का मंत्र कहां भरने की बात कह रहा है दूसरा है मनुष्ण के आत्म विश्वास हीन होने का क्या कारण है थर्ड है लता जी की सपलता का मूल मंत्र क्या है और आपका फूर्द है डॉक्टर चंद्रा की वहती किसी एक अनव्यक्ति का उधारन दीजिए और प्मजबा है अदम का उद्धारक किसी कहा गया है तो इन पिश्णों को आपको अच्छे से देख लेना है और मैं जल्द ही अगली वीडियो अपलोड करूँगा इनके आंसर सहीद प्रयादी आपने हमारे चैनल को सस्क्राइब ना किया हो R2 Study Team को तो आप उसको सस्क्राइब कर लें और टेलिग्राम चैनल को भी जोइन कर लें जिससे कि आपको इसकी PDF भी मिल सके और पेपरों की भी PDF मिल सके R2 Study Team आपको सर्च करना है टेलिग्राम पर जाका बिना स्पेस दिए चलिए देख लें थी हैं आगे फूर्थ चौता प्रिश्ण चौते नम्मर पर हैं आपके लगू उत्तर ये प्रिश्ण है क्या है लगू उत्तर ये प्रिश्ण है चौते नम्मर पर तो ये आपके पंदा नम्मर के हैं पंदा नम्मर के आपका प्रते कॉश्ण इसका तीन तीन नम्मर का है प्रते कॉश्ण तीन तीन अंका आएगा तो आपके board exam होंगे आपको अच्छी से तायारी करना है आपको revise करके देखना है जो आपने याद कर लिया है पूरे subject आपके complete हो चुके हैं आपको math का भी revision करके देखना है तो इन question को भी आपको एक बार अच्छी से देख लेना है उफचार के लिए बिर्शा, मुंडा, जड़ी बूटियों के साथ क्या बताया करते थे तो इसका आपको answer आपकी part पुस्तिकामा से देख लेना है दूसरा है प्रदूसन से बचाने के लिए हमें किस की रक्चा करनी चाहिए प्रदूसन से बचने के लिए हमें किस की रक्चा करनी चाहिए हमारे मन में पिल्ले की आग कव उठ सकती है और क्यों हमें मीटे बचन क्यों बोलना चाहिए हमने संसार को कौन सा संदिश दिया है तो आपको बिलकुल भी tension नहीं लेना है आपका पेपर बिलकुल सरल आएगा भली बोर्ट परिक्चा हो रही है आपकी इस बार 2022 में आपकी एक अप्रेल से लगबख सुरू हो जाएंगी धुली के बाद तो आपको इनको अच्छी से करके देख लेना है हम जल दी अगली वीडियो अपलोड करेंगे अपका बासिख मुल्यांग के आदार पर आपको सॉल्व कराएंगे पेपर तो जिदी आपने हमारी चैनल को ससक्राइब नजया हो तो ससक्राइब कर लिजिए क्योंकि आपको अगे बहुत वीडियो जो मिलने वाली हैं अगली आपके बार से मूल लेंगन के आधार पर चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में तक के लिए धन्वार